हेलो, मैं आपके लिए यहाँ पे नया तेलंगाना गवर्नमेंट loan scheme लेकर आया हूँ। तेलंगाना गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है लोन प्रोग्राम फॉर माइनॉरिटीज़। यहाँ पे लोन अमाउंट आपको एक लाख से लेके दो लाख तक आपको दिया जाता है माइनॉरिटीज़ के लिए। अच्छी बात यह है कि 70 to 80 percent loan amount government ने आपको माफ़ किया जाता है। रिमेनिंग 20 से लेके 30 परसेंट आपको पे करना पड़ेगा। पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके वहाँ पे डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ साइड वाले बेल आइकॉन पे प्रेस कीजिए ताकि नया अपडेट आप मिस ना करें। तेलंगाना गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है लोन प्रोग्राम फॉर माइनॉरिटीज़ के लिए। अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह की इंटरफेस ओपन होगा। यह है Telangana state minority finance corporation official website. इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको होम बटन दिखेगा, उसके बाजू स्कीम्स रहेगा, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरह की इंटरफेस आपको ओपन होगा। First option bank linked subsidiary scheme option दिखेगा, उसके बाजू आपको फुल डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। इस तरह के इंटरफेस आपको ओपन होगा। इसमें आपको first category and second category दिखेगा। फर्स्ट कैटेगरी में एक लाख लोन दिया जाता है, 80 परसेंट गवर्नमेंट आपको माफ़ किया जाता है, 20 परसेंट आपको पे करना है। सेकेंड कैटेगरी सेकेंड कैटेगरी में आपको एक लाख से लेके दो लाख तक लोन दिया जाएगा, 70 परसेंट माफ़ करेगा, 30 परसेंट आपको पे करना है। एलिजिबिलिटी समझिए, बस माइनॉरिटीज़ के लिए है। एज आपकी 21 से लेके 55 इयर्स होल्ड होना चाहिए। एनुअल इनकम आपका एक लाख पचास हज़ार रूरल के लिए एंड दो लाख अर्बन के लिए रहना चाहिए। Aadhaar card, white ration card, food security card होना मैंडेटरी है। अप्लाई करने के लिए आपको फिर से होम बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको राइट साइड पे नीचे लेटेस्ट न्यूज़ दिखेगा, यहाँ पे आपको लिंक दिखेगा, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरह के इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे first option apply online for economic support scheme के ऊपर क्लिक करना है। आपको पेज ओपन होने के बाद इकोनॉमिक सपोर्ट स्कीम के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह की एप्लीकेशन इंटरफेस आएगा आपको। यहाँ पे आपको डिटेल्स फिल करना पड़ेगा। Name as per Aadhaar card, Aadhaar card number, food security card, category one, category two.
कैटेगरी टू में दो लाख का लोन दिया जा रहा है, तो सभी लोग ज़्यादा लोन अमाउंट मिल रहा है बोल के कैटेगरी टू के लिए अप्लाई किया जाता है। यहाँ पे आपको समझना है कि कैटेगरी वन क्या है, कैटेगरी टू है। तो इसके लिए है ना आपको फिर आपको होम पेज पे जाना पड़ता है। होम पेज पे जाने के बाद होम पेज पर आपको यहाँ पे होम के बटन के बाजू about us, schemes, useful links, GOSS and circulars, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे पे स्क्रॉल करने के बाद economic support scheme, bank linked and non bank linked subsidiary, view PDF के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी लोन एप्लीकेशन के लिए। सो इधर यहाँ पे आपको कंप्लीट पेज नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी वन, कैटेगरी टू दिखेगा। कैटेगरी वन में आपको कौन सा कौन सा लोन एप्लीकेशंस आप लग रख सकते हैं कैटेगरी वन में, एंड कैटेगरी टू में कौन से कौन से बिजनेस आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देखकर आप इस तरह की पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के बाद ही आप कैटेगरी वन क्या है, कैटेगरी टू क्या है, उसमें आप अप्लाई कीजिए। वो जानने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म पे जाके वहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स एंटर कर लीजिए। उसके बाद गो के ऊपर क्लिक करके आप बाकी की एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं।